Hello friends, welcome back to Current Affairs Funda. यहाँ पे हम देखेंगे Pakistan Embassy में जो दो officials हैं, ठीक है, Pakistan Embassy के दो officials को espionage चार्जेस यानी मतलब जासूसी करने के चार्जेस पे भारत सरकार ने उन्हें भारत छोड़ने के लिए कह दिया है और विद इन 24 आवर्स उन्हें भारत छोड़ना पड़ेगा। कौन सी ट्रीटी या कौन सा कन्वेंशन है या फिर ऐसे कौन से आर्टिकल्स हैं उस पर्टिकुलर कन्वेंशंस में जिसके तहत मतलब किसी भी होस्ट कंट्री अगर ऐसे कोई व्यक्ति को पाती है तो उसे 24 घंटे में मतलब कैसे वो बोल सकते हैं उस देश को छोड़ने के लिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया, India ने अक्यूज़ किया है दो Pakistan Embassy के officials को, ठीक है, for spying and orders them to leave the country within 24 hours. तो जैसे ये पिक्चर आप देख रहे हैं, ये नई दिल्ली में पाकिस्तान की एम्बेसी है। अब बेसिकली एम्बेसी से मतलब क्या है, ओके, तो एम्बेसी का मतलब ये होता है, ये जो पूरी टेरिटरी है, ठीक है, एम्बेसी के गेट से लेके ये पूरी टेरिटरी, अगर मान लीजिए ये कोई भी कंट्री होती, ए बी सी डी कोई भी कंट्री होती है, एक्स वाई जेड, जिस प्रकार यहाँ पे India है, ठीक है, तो India में अगर किसी देश की एम्बेसी है तो आप समझ लीजिए लिटरल मतलब इजी टर्म्स में कि ये उस पर्टिकुलर देश की जगह है, ये उस पर्टिकुलर देश की टेरिटरी है, ठीक है, भले ही दूसरे देश में क्यों ना हो। तो इसे कहा जाता है एम्बेसी। एम्बेसी का मतलब होता है यहाँ पूरे जितने काम होंगे, ठीक है, ये बेसिकली पाकिस्तानी गवर्नमेंट के अनुसार होंगे, ओके। बस ये जो जगह है ये India की है, लेकिन इस पूरी टेरिटरी को एक एक्सटर्नल टेरिटरी की ही तरह देखा जाता है या फिर दूसरे देश की तरह ही देखा जाता है। जिस प्रकार मैक्सिमम एम्बेसीज जो दिल्ली में है, चाहे फिर यूएस की एम्बेसी हो, उसे मतलब उस पर्टिकुलर एरिया को यूएस, यूएस का ही माना जाएगा, ठीक है। अब आप इसका दूसरा रूप भी देख सकते हैं। अगर मान लीजिए पाकिस्तान में कोई Indian Embassy है, तो जो वो जगह होगी जितनी जहाँ पे वो एम्बेसी होगी, तो उस पर्टिकुलर एरिया को आप ऐसा भी समझ लीजिए कि वो एक India की टेरिटरी की तरह ट्रीट किया जाएगा। यहाँ पे कोई भी India का officials जा नहीं सकता बिना परमिशन के, किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट नहीं कर सकता है किसी भी ऑर्डर्स को लेके, या फिर यहाँ पे सर्च नहीं कर सकते, ओके, मतलब आप किसी वारंट ले जाके यहाँ पे सर्च नहीं कर सकते। ये कुछ नियमों से बंधा हुआ है, ठीक है। जिस प्रकार मतलब इनको इम्यूनिटी है, इम्यूनिटी इन द सेंस ये किसी भी प्रकार का अगर क्राइम भी करते हैं, इनफैक्ट हीनियस से हीनियस क्राइम भी करते हैं, तो इन्हें बहुत ज़्यादा इम्यूनिटी प्रोवाइड करी मतलब दी गई है। या फिर ये किसी का इनफैक्ट मर्डर करके भी या फिर किसी भी प्रकार का क्राइम करके इस पर्टिकुलर एम्बेसी के अंदर जाके छुप जाते हैं, तो भारत सरकार या जो भारत की मतलब फोर्सेज हैं वो इनको जाके इस दरवाजे को खोल के उन्हें अरेस्ट नहीं कर सकती, जस्ट बिकॉज दे आर मतलब बाउंड या फिर वो किसी मतलब नियम से बंधे हुए हैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर अपन को वीडियो में यही समझना है कि जब इस पर्टिकुलर व्यक्ति को या फिर पाकिस्तानी एम्बेसी के officials के बारे में भारत को पता चल गया, तो आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा उन्हें अरेस्ट क्यों नहीं किया गया, ओके, या फिर उन्हें मतलब डिटेन क्यों नहीं किया पुलिस स्टेशन या फिर आर्मी के द्वारा किसी भी पर्टिकुलर मिलिट्री फोर्सेस के द्वारा उन्हें मतलब डिटेन क्यों नहीं किया, और उसके बाद भी उन्हें मतलब इजीली बोल दिया गया कि आप इस कंट्री को छोड़ दीजिए बिना कुछ करे, तो इसके पीछे क्या कारण क्या होता है, ठीक है। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स कि जो दो officials थे उन्हें पाया गया कहाँ पे, न्यू दिल्ली में, और they are apprehended today by Indian law enforcement authorities for indulging in espionage activities. तो इस, इसका मतलब होता है जासूसी की जितनी भी स्पाइंग करने की जो एक्टिविटीज़ होती है उससे रिलेटेड, ठीक है। और ये स्टेटमेंट दिया है इंडियन एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने। और जो स्टेटमेंट वो ये भी ऐड कर रहा है कि अब उन officials के खिलाफ एक persona non grata नाम का एक फंग वो होता है, मतलब ये एक प्रकार के चार्जेस होते हैं persona non grata. इस चार्जेस के अंतर्गत क्या होता है कि विद इन 24 आवर्स उस पर्टिकुलर व्यक्ति को उस होस्ट नेशन से जाना ही पड़ेगा, ओके। और ये क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा डिसरिस्पेक्टफुल या मतलब आप कह सकते हैं उस पर्टिकुलर कंट्री की जो छवि है उसके ऊपर एक दाग के प्रकार होता है, उस प्रकार का ये होता है, ओके। और have been asked to leave the country within 24 hours, तो 24 घंटे के अंदर ही उन्हें मतलब भारत को छोड़ना पड़ेगा। तो अब देख लेते हैं कुछ कन्वेंशंस जिसके तहत ये पूरी मतलब जो espionage एक्टिविटीज़ होती हैं उसके बाद भी वो पर्टिकुलर होस्ट नेशन कुछ नहीं कर पाता, बेबस टाइप का रहता है, जस्ट बिकॉज कि उसको पता चल गया तब भी वो कुछ अपने डिप्लोमेटिक गाइडलाइंस को फॉलो करता है, ठीक है। बेसिकली ये जो विना कन-, Vienna convention on diplomatic relations है 1961 का, यहाँ पे कुछ डिप्लोमेटिक गाइडलाइंस है। डिप्लोमेटिक गाइडलाइंस का मतलब ये होता है कि हर देश का दूसरे देश में एक एम्बेसी होती है, ठीक है। बेसिकली हर देश में नहीं होती, लेकिन मोस्ट ऑफ द नेशंस में होती है, सारे बड़े-बड़े नेशंस में, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये उस पर्टिकुलर देश में रहने वाले लोगों, मतलब अपने लोगों को प्लस उनको मतलब सेफगार्ड करते हैं या फिर उनकी समस्याओं का वहाँ पे मतलब क्या करेंगे आप, आप कह सकते हैं निवारण करते हैं, उससे रिलेटेड ये सारी चीज़ों पे ध्यान देते हैं, ठीक है। या फिर कोई पर्टिकुलर व्यक्ति उस देश में ट्रैवल करता है तो अगर उनको कोई इश्यूज आते हैं तो वो अपने देश की एम्बेसी में जाके उस पर्टिकुलर रिलेटेड इशू को सॉर्ट आउट करा लेते हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स होती है जो कि यहाँ पे उनका हल मिलता है। तो हर देश में हर दूसरे देश की एम्बेसीज होती हैं। अब एम्बेसीज का मतलब ये होता है कि वहाँ पे वो पर्टिकुलर व्यक्ति जाके अपने देश के जैसा फील कर सकता है। मान लीजिए इंडियन एम्बेसी है और ये यूएस में है या फिर पाकिस्तान में या फिर यूके में है या यूएई में, कहीं भी है। तो अगर मान लीजिए कोई इंडियन डायस्पोरा का पर्सन है तो वहाँ जाएगा तो उसे वहाँ पे जो व्यक्ति मिलेंगे वो इंडियन स्पीकिंग होंगे, ठीक है। वो हिंदी, हिंदी में बात करेंगे और डिफरेंट इंडियन लैंग्वेजेस में बात करेंगे और उन्हें प्रॉपरली गाइड कर पाएंगे, ठीक है। जिस प्रकार ये क्लास वन ऑफिसर्स हो यहाँ पे ज़्यादातर रिक्रूटमेंट होते हैं, जैसे आपने देखा होगा इंडियन फॉरेन सर्विसेज के लोग यहाँ पे होते हैं, ठीक है। अब ये क्या करेंगे, ये उसी देश में रहेंगे, मतलब उसी देश में ही रहेंगे, ठीक है, but they will work for Indian government, ठीक है।
अब वहाँ पे क्या होता है, उनके पास कुछ डिप्लोमेटिक गाइडलाइंस होती हैं। अब इस डिप्लोमेटिक गाइडलाइंस के अंतर्गत ये होता है कि अगर वो व्यक्ति किसी भी पर्टिकुलर मतलब एक्टिविटी में इंडल्ज होता दिख रहा है उस पर्टिकुलर नेशन को, या फिर उन्होंने कोई क्राइम भी कर दिया है, तो वो जो होस्ट नेशन है वो उन पर एक्शन नहीं ले सकता just because they are binded by, और मतलब इसके तहत वो मजबूर रहते हैं, ठीक है। वो क्या करेंगे, वो उस पर्टिकुलर एक्टिविटी पे मतलब वॉच तो करेंगे और अंत में वो ये बोल देंगे कि आप प्लीज़ आप इस कंट्री को छोड़ दीजिए या फिर आप अपने मतलब जो डेस्टिनेशन नेशन है वहाँ चले आइए जहाँ से आप बिलोंग करते हैं, चाहे वो सिविल केसेस में हो चाहे क्रिमिनल केसेस में हो, ठीक है। तो होस्ट स्टेट उस समय कुछ नहीं कर सकता। जस्ट ये जब इससे पहले हमने देखा एक persona non grata नाम का एक लेटर होता है या फिर उसके अंतर्गत 24 घंटे के अंदर उन्हें मतलब उस कंट्री को छोड़ना पड़ता है, ठीक है। अब उसके अंदर कुछ आर्टिकल्स है इस पर्टिकुलर कन्वेंशन के। आर्टिकल 31, यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर कंप्लीट इम्यूनिटी है, ठीक है। उस पर्टिकुलर पर्सन को कंप्लीट इम्यूनिटी है, चाहे वो कुछ भी करे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कोई भी एक्शंस नहीं लिया जा सकता या फिर इसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता, डिटेन नहीं किया जा सकता, ठीक है। फिर एक आर्टिकल है आर्टिकल 29, इसके अंतर्गत जो मैंने आपको बताया और भी कुछ इम्यूनिटीज़ हैं। और आर्टिकल 30 के अंतर्गत ये होता है कि यहाँ पे नो सर्च, नो सर्च का मतलब ये होता है कि अगर वो जो ऑफिशियल है वो उनका जो ऑफिशियल रेसिडेंस, ऑफिशियल जो ऑफिस हो गया या फिर रेसिडेंस हो गया या फिर उनकी कार हो गई या फिर कोई भी प्लेस जहाँ पे वो विजिट करते हैं उसको सर्च नहीं किया जा सकता उस पर्टिकुलर होस्ट नेशन के द्वारा। तो ये कुछ इम्यूनिटीज़ हैं। बट आप यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि अभी रिसेंटली यूएस में क्या हुआ था, यूएस की एक एम्बेसी में एक पर्सन को अरेस्ट किया था, ठीक है, सॉरी कॉन्सुलेट में। अब बेसिकली एम्बेसी और कॉन्सुलेट में पहले अंतर पता होना चाहिए। तो एम्बेसी का मतलब होता है कि समझ लीजिए ये बड़ा मुख्य रूप है, ये मेजर पार्ट है, और उस उसी पर्टिकुलर देश में अलग-अलग शहरों में अगर उसी मतलब वैसा ही ऑफिस होगा तो उसे कॉन्सुलेट बोलेंगे। जिस प्रकार भारत में अगर यूएस की एम्बेसी या फिर पाकिस्तान की एम्बेसी, ठीक है, कहाँ होगी, न्यू दिल्ली में होगी, उसकी कहाँ पे, कैपिटल में। बट इस ऐसा ही एक ऑफिस डिफरेंट शहर में भी होगा, चाहे आप चेन्नई देख लीजिए या फिर बैंगलोर देख लीजिए, जहाँ जहाँ से भी इंटरनेशनल फ्लाइट्स होंगी, ठीक है, तो वहाँ पे एक सब ऑफिस होगा जो कि एम्बेसी की तरह काम करेगा, बट उसका जो नाम होगा उसे बोला जाएगा कॉन्सुलेट, ठीक है, वो कॉन्सुलेट के नाम से जाना जाएगा। तो उसके लिए भी एक लॉ है, Vienna convention on consular relation, ये 1963 का है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे थोड़ी सी रियायत है। रियायत है इसका मतलब जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि एम्बेसी में जाके अरेस्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है, और ये सारी चीज़ें नहीं किया जा सकती। बट मतलब कॉन्सुलेट में क्या होता है, अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा पाया गया तो उससे मतलब पूछताछ करी जा सकती है, हाँ, बट उसे अरेस्ट या डिटेन नहीं किया जाएगा, पूछताछ करेंगे फिर उसके बाद उसे मतलब लेट गो तो करना ही पड़ेगा उस पर्टिकुलर नेशन को, क्योंकि वो एज मतलब एक डिप्लोमेटिक मिशन में है, ठीक है। मतलब वो दो कंट्रीज़ के मतलब फ्रेंडशिप टाइप से आप कह लीजिए, या फिर मिशन को, या फिर दोनों कंट्री के मतलब हित के लिए वो काम कर रहा है वहाँ पे, तो उस कंडीशन में होस्ट नेशन ज़्यादा से ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता। ओके फ्रेंड्स, तो ये था इस वीडियो से रिलेटेड। आप अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे एक पॉलिटी सीरीज चल रही है जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से डिज़ाइन की गई है, तो आप इसे फॉलो कर सकते हैं चैनल पे जाके, प्लेलिस्ट पे जाके। ओके, और प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट जरूर दीजिए कि आप क्या सोचते हैं इस पर्टिकुलर मतलब ये जो एम्बेसी के स्पाइंग ऑफिशियल जो स्पाई करते हैं उसके मतलब खिलाफ या फिर उसके हित में आप क्या सोचते हैं। Okay friends, so bye bye, take care, till we meet in next video.